लगातार लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें इनसाइट स्टडी फोरम चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन में ऑल को सभी नोटिफिकेशंस पाने के लिए।
नमस्कार, welcome to Insight Study Forum. हम लोग यूपी सुपर टेट की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख रहे हैं, उसको एनालाइज कर रहे हैं और ये जानने का पूरा प्रयास कर रहे हैं कि क्वेश्चंस किस प्रकार के आते हैं, क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप सुपर टेट का या फिर यूपी टेट या सी टेट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो सबसे पहले पिछले कुछ वर्षों के पेपर्स को सॉल्व करिए, उनको एनालाइज करिए, ताकि आपके दिमाग में कुछ बातें समझ में आएंगी कि क्वेश्चंस का पैटर्न कैसा होता है, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, और उसी के हिसाब से आप अपनी स्ट्रेटजी, अपनी रणनीति को बनाएंगे। ठीक है, तो उसी क्रम में इससे पहले वाले पार्ट में हमने कुछ क्वेश्चंस लिए थे सुपर टेट 2019 के, और इसमें कुछ बाकी क्वेश्चंस को हम लेते हैं और अगले वीडियो में कुछ फिर जो बचे क्वेश्चंस होंगे उसको हम देखेंगे, उसको हम सॉल्व करेंगे। और तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कुछ बातें आपको बतानी है, जैसे जो लोग सी टेट या फिर यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें पेडागॉजी और ईवीएस यानी इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के क्वेश्चंस आते हैं, तो उसके लिए हम विशेष रूप से क्लासेस लाने वाले हैं। तो उसमें आपको पेडागॉजी, बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र और पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाएगा। और सबसे पहले हम कोशिश कर रहे हैं कि जो सी टेट का एग्ज़ाम है उसके लिए हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेके आए हर चैप्टर वाइज, ताकि आपको वो बेहतर तरीके से हेल्प करे। तो फिलहाल देरी ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज के क्वेश्चंस को देखते हैं। तो आपके सामने क्वेश्चन व्हाइट बोर्ड पर लिखा हुआ है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है, और आपके पास ऑप्शंस दिए गए हैं अनुप्रस्थ, अनुदैर्ध्य, विद्युत चुंबकीय और इनमें से कोई नहीं। अनुप्रस्थ को हम बोलते हैं ट्रांसवर्स और अनुदैर्ध्य को हम बोलते हैं लॉन्जिट्यूडनल, विद्युत चुंबकीय को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहते हैं। इसमें से आपको सही आंसर फाइंड करना है। ध्वनि तरंगों की अगर हम बात करें तो ध्वनि तरंगें जो होती हैं वो अनुदैर्ध्य होती है, यानी इनकी जो प्रकृति होती है वो लॉन्जिट्यूडनल होती हैं। साउंड वेव जो होती हैं वो तीन मीडियम में पास हो सकती हैं, जैसे कौन कौन सी मीडियम? सॉलिड, लिक्विड और गैस, यानी इन तीनों माध्यमों में वो गुजर सकती हैं। लेकिन इनकी जो सर्वाधिक चाल होती है ध्वनि तरंगों की, जो सबसे ज्यादा स्पीड होती है वो ठोस में होती है, उसके बाद में तरल में होगी और फिर गैस मीडियम में होगी। ठीक है, तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि ध्वनि तरंगों की चाल सबसे अधिक कहाँ पे होती है, तो आप लोग करके आएंगे ठोस में होती है। और अगर ठोस नहीं दिया गया है, वहां पे कोई ऑप्शन ऐसा दिया गया है जो ठोस को इंडिकेट करता है, तो वो उसका सही आंसर होगा। लेकिन बहुत से लोग वैक्यूम निर्वात करके आते हैं उन चार ऑप्शंस में निर्वात भी दिया गया होगा, तो निर्वात में ध्वनि गमन नहीं कर सकता है। ठीक है, जब हम बात करते हैं निर्वात की तो वहां पे साउंड वेव के बजाय लाइट वेव ट्रेवल करती है, यानी जो प्रकाश तरंग होती है, और प्रकाश तरंग जो होती है वो कैसी होती है, वो अनुप्रस्थ होती है और विद्युत चुंबकीय होती है। तो यहाँ पे आपके दो क्वेश्चंस और बन सकते हैं कि अगर यहाँ पे ध्वनि को काट के लिख दे प्रकाश तरंगों की प्रकृति कैसी होती है, तो अनुप्रस्थ होती है। ठीक है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे। और प्रकाश जो होती है, प्रकाश की तरंग जो होती है, प्रकाश वो स्पेस में यानी वैक्यूम में, निर्वात में भी गमन कर सकता है, और प्रकाश की जो चाल है वो सर्वाधिक होती है निर्वात में, वैक्यूम में। ठीक है, तो आप लोग कमेंट करिए और बताइए कि प्रकाश की जो चाल है वो कितनी होती है, प्रकाश की चाल कितनी होती है, और सूर्य से पृथ्वी तक सूर्य का प्रकाश आने में कितना समय लेता है, और चांद से पृथ्वी तक जो प्रकाश आता है वो कितना समय लेता है। हालांकि चांद के पास अपना खुद का कोई भी प्रकाश स्रोत नहीं होता है, वो सूर्य से प्रकाश परावर्तित करता है पृथ्वी पर। तो आप लोग इन दो क्वेश्चंस के आंसर जरूर करिएगा। आगे यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आते हैं जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, ठीक है, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम से क्वेश्चंस आते हैं। तो उसमें क्या होता है कि समटाइम्स वो पूछ लेता है कि स्पेक्ट्रम में सबसे टॉप पर कौन सी वेव होती है। तो अगर वो क्वेश्चन ऐसे आते हैं तो फिर हम उन सभी को पूरा पढ़ने वाले हैं। तो आने वाले वीडियोस में जब हम बात करेंगे तो हम एवरीथिंग, हर चीज को पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो इसको हम शॉर्ट में लिख सकते हैं आईएनसी। ठीक है, इसके प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, यानी आईएनसी के प्रथम मुस्लिम चेयरमैन कौन थे? तो आपके पास ऑप्शंस हैं अबुल कलाम आजाद, रफी अहमद किदवई, बदरुद्दीन तैयबजी और हकीम अजमल खां। तो इसका जो करेक्ट आंसर है आप लोग कमेंट करिए और बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है। तो इसका सही आंसर है Badruddin Tyabji. Indian National Congress ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है, तो इस टॉपिक को हम अगले वीडियो में पूरा पढ़ाएंगे ताकि कोई क्वेश्चन अगर यहाँ से आता है सुपर टेट के लिए तो आप लोग उसको कर पाएं। फिलहाल यहाँ पे हम जितने भी सेशंस हुए थे, जितने भी इंडियन नेशनल कांग्रेस में सेशन हुए थे, तो उनमें कौन-कौन से लोग आए थे, कौन-कौन से लोग अध्यक्ष बने थे, तो उसमें कुछ फेमस हैं जो एग्जाम में क्वेश्चंस वहाँ से ज़रूर बनते हैं। तो उसमें हम कुछ लोगों को समझेंगे, कुछ के नाम हम जानेंगे कि जैसे अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था, या फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी। तो इस प्रकार से क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो उसको हम शॉर्ट में क्रम में उसको हम देखेंगे, क्योंकि अपने आप में ये बहुत बड़ा टॉपिक है और इसको हम एक अलग से वीडियो में डील करेंगे। तो फिलहाल अगर मैं आपसे बोलूं कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है उसकी स्थापना किसने की, तो आप लोग कमेंट में उसका आंसर करिए कि आईएनसी को, इंडियन नेशनल कांग्रेस को किसने फाउंड किया था और किसके समय, यानी उस समय वायसराय कौन था जिस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की गई थी। तो उस समय वायसराय थे लॉर्ड डफरिन और इसकी स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने, यानी अलन ऑक्टावियन ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी। और इसके जो प्रथम अध्यक्ष बने थे वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी, यानी व्योमेश चंद्र बनर्जी को पहला अध्यक्ष इसका बनाया गया था। तो बाकी की सारी बातें करेंगे हम वीडियो में जो अपलोड होने वाला है कुछ दिन के बाद में, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस में अध्यक्ष से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे आईएनसी के प्रथम अध्यक्ष कौन है? डब्ल्यू सी बनर्जी हैं। और आईएनसी के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूल थे, या फिर हिंदी में इसको जॉर्ज यूले भी लिखा मिलता है। उसके बाद आईएनसी के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो आप लोग नाम ध्यान रखेंगे, एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी। और उसके बाद में अगर क्वेश्चन आता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, तो इसका आंसर क्या होगा? सरोजिनी नायडू। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, यहाँ से क्वेश्चंस बनते रहते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे चार कुछ पॉइंट लिखे हैं। बाकी कई सारे सेशंस हुए थे और बहुत से लोग अध्यक्ष बने थे, तो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं बताने को, तो वो सारी बातें हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन के विरुद्ध जो प्रदर्शन चल रहा था उसमें लाठी चार्ज हुई थी और लाठी चार्ज होने से चोटों से किस नेता की मृत्यु हुई, यानी उस नेता के सर पर लाठी पड़ी और उससे वो घायल हो गए और घायल होने के उपरांत उनकी मृत्यु हो गई। तो आपके पास ऑप्शंस हैं लाला लाजपत राय, गोविंद बल्लभ पंत, डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर किचलू। तो आप लोग कमेंट करिए कि इसका आपके अकॉर्डिंग सही आंसर क्या है, और फिर हम बात करेंगे इसके सही आंसर के बारे में कि इसका सही उत्तर क्या है। तो आप लोग कमेंट करते रहिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है लाला लाजपत राय।
तो यहां से क्वेश्चंस और भी बन सकते हैं, जैसे साइमन कमीशन कब भारत आया? तो एक क्वेश्चन यहां से ऐसा बन सकता है कि साइमन कमीशन भारत कब आया। दूसरा क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि साइमन कमीशन में कितने आदमी थे। और तीसरा क्वेश्चन बन सकता है कि साइमन कमीशन में क्या कोई भारतीय शामिल था या सिर्फ उसमें जितने मेंबर थे वो सब अंग्रेज थे। तो इस प्रकार से क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर दीजिएगा। और जो साइमन कमीशन था वो कब आया था? वो 1927 में आया था, ठीक है। और इस कमीशन में जितने भी मेंबर थे उनमें कोई भी इंडियन नहीं था, कोई भी भारतीय मेंबर नहीं था। इसी वजह से जब भारत में साइमन कमीशन आया तब भारतीयों ने इसका पुरकस विरोध किया और उसी विरोध प्रदर्शन में लाठीचार्ज हुई और लाला लाजपत राय जी के सर पर लाठियां पड़ी, जिससे वो घायल हुए और अंततः उनकी मृत्यु हुई। लाला लाजपत राय जी का कहना था कि मेरे सिर पर पड़ी एक एक लाठी अंग्रेजी शासन के ताबूत की कील साबित होगी। तो कई बार एग्जाम्स में ये कथन भी पूछा गया है कि किसने कहा था कि मेरे सिर पर पड़ी एक एक लाठी अंग्रेजी शासन के ताबूत की कील साबित होगी। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा लाला लाजपत राय। तो जो भी क्वेश्चंस मैं पूछता हूं आप लोग उनका आंसर जरूर करेंगे। आपके सामने बोर्ड पर बहुत ही मजेदार क्वेश्चन लिखा हुआ है। इसमें कहा गया है कि लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक, कौन सा विधेयक? धन विधेयक राज्यसभा विचार विमर्श के लिए अधिकतम कितने दिनों तक रख सकती है? तो ये काफी आसान क्वेश्चन है। ऑप्शंस हैं 10 दिन, 12 दिन, 14 दिन और 16 दिन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है आप लोग कमेंट करिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या है कि लोकसभा द्वारा पारित, यानी लोकसभा में जो धन विधेयक था वो पारित होकर के अब वो राज्यसभा में गया है और राज्यसभा उसको अपने विचार के लिए अधिकतम कितने समय तक अपने पास सुरक्षित रख सकती है। तो फिलहाल इसका आंसर आप लोग कमेंट में कर रहे होंगे, इसका आंसर सही होगा अधिकतम 14 दिन, ठीक है। अधिकतम 14 डेज तक वो अपने पास विचार विमर्श के लिए रख सकती है, उसके बाद में उसको लोकसभा को भेजना पड़ेगा। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस बनते हैं जो काफी इंटरेस्टिंग भी हैं। जैसे मान लीजिए धन विधेयक को हम बोलते हैं मनी बिल, इसको हम बोलते हैं मनी बिल, धन विधेयक को, ठीक है। जो हमारे संविधान, हमारे संविधान के आर्टिकल अनुच्छेद आर्टिकल 110 में इसके बारे में बताया गया है, मनी बिल के बारे में। अब यहाँ पे कुछ विशेष बातें हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे है लोकसभा और यहां पे है राज्यसभा, ठीक है। और जो धन विधेयक है, जो मनी बिल है, उसको हम यहां पे लिख देते हैं मनी बिल, जिससे आपको समझने में आसानी होगी। मान लीजिए जो धन विधेयक है, मनी बिल है, उसको लोकसभा में लाया गया, ठीक है, लोकसभा ने उसको पास कर दिया, उसके बाद में वो पहुंचा राज्यसभा में और राज्यसभा में उसको पास नहीं किया गया, उसको रिजेक्ट कर दिया गया, उसको रिजेक्ट कर दिया गया। अब वापस कहाँ आएगा वो? वापस आएगा लोकसभा के पास में। लोकसभा के पास में अथॉरिटी रहती है, अंतिम अथॉरिटी रहती है कि वो मनी बिल को पास करे या फिर ना करे, ठीक है। तो यहाँ पे राज्यसभा अगर उस मनी बिल को, धन विधेयक को अगर रिजेक्ट भी कर देती है तब भी वो पास माना जाएगा। दूसरी बात क्या है कि मनी बिल लाया गया, लोकसभा में उसको पारित कर दिया गया और वो पहुंच चुका है राज्यसभा में। तो राज्यसभा में जो मनी बिल है, धन विधेयक है, अगर चौदह दिन के बाद में वो उसको अपने पास नहीं, यानी आफ्टर फोर्टीन डेज अगर राज्यसभा लोकसभा के पास उसको नहीं रिटर्न करती है तब भी मनी बिल पास माना जाएगा। यानी एनी कंडीशन, हर हालत में, हर हालत में लोकसभा के पास में फाइनल पावर रहती है कि वो धन विधेयक का क्या करेगी। धन विधेयक को अंतिम रूप से लोकसभा के पास में ही अथॉरिटी दी गई है। राज्यसभा या तो कोई रिकमेंडेशन या तो कोई सिफारिश दे सकती है, लेकिन उस सिफारिश, वो सिफारिश बाध्य नहीं होगी, यानी वो सिफारिश अगर लोकसभा चाहे तो उसको इंप्लीमेंट कर सकती है, अगर ना चाहे तो नहीं कर सकती है, लेकिन तब भी मनी बिल पास माना जाएगा। तो इसका आप लोग ध्यान रखेंगे। सिर्फ एक बात कि इसका जो अंतिम अथॉरिटी है वो कौन है? लोकसभा है, ठीक है। तो काफी इजी क्वेश्चन था ये, और ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। तो कुछ विशेष आर्टिकल हैं, कुछ विशेष अनुच्छेद हैं, उनकी हम बात करने वाले हैं आने वाले वीडियोस में, जो आपके सुपर टेट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आपके सामने क्वेश्चन बोर्ड पे लिखा हुआ है, प्रायद्वीपीय भारत यानी पेनिनसुलर इंडिया का सबसे दक्षिण यानी मोस्ट साउदर्न पॉइंट, दक्षिणी बिंदु जो कन्याकुमारी है वो स्थित है, वो कहां पे स्थित है? अगर वो स्टेट पूछता, यानी अगर वो इस क्वेश्चन में राज्य पूछता कि वो किस राज्य में स्थित है, तो इस क्वेश्चन का आंसर देना आसान होता, लेकिन उसने थोड़ा इसको टिपिकल कर दिया है, थोड़ा कठिन कर दिया है। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है आप लोग कमेंट करके बताइए कि क्या आपको लगता है कि इसका आंसर क्या हो सकता है। फिर हम समझेंगे और फिर समझने के बाद में उसका उत्तर आप लोग स्वयं खुद देंगे, ठीक है। तो आप लोग बताइए कि इसका आंसर क्या हो सकता है। तो इसका आंसर समझने के लिए थोड़ी हम बात करते हैं।
ये हमारी अर्थ है, ठीक है, ये हमारी अर्थ है, और अर्थ के बिल्कुल मिड में जो रेखा गुजरती है, फिलहाल रेखा ऐसी कोई थी नहीं, ये तो हमने सिर्फ रेखा को गुजारा है, ये केवल काल्पनिक रेखाएं हैं, केवल इमेजिनरी लाइंस हैं। इसको हम बोलते हैं जीरो डिग्री इक्वेटर, यानी जीरो डिग्री भूमध्य रेखा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि भूमध्य रेखा की बात हुई है, जीरो डिग्री इक्वेटर, ठीक है, और इसके जस्ट नीचे यहाँ पे साढ़े तेईस डिग्री कौन सा है, साढ़े तेईस डिग्री जो नीचे है इक्वेटर के, वो है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, यानी इसको हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, यानी मकर रेखा इसको हम बोलते हैं, ठीक है, मकर रेखा। और इसके जस्ट ऊपर तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री जो रेखा गुजरी है उसको हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, तो इसको हम बोलते हैं कर्क रेखा, ठीक है, तो ये कर्क रेखा है। तो आपने हमारे इंडिया, ये पूरा वर्ल्ड का, पूरा पृथ्वी है, वर्ल्ड है, तो इस पे कुछ काल्पनिक रेखाएं गुजरी हुई हैं, तो हमने समझ लिया कि कौन कौन सी भूमध्य रेखा है, कौन सी मकर और कौन सी कर्क रेखा है। तो यहाँ पे अब हम देखते हैं कि इंडिया की स्थिति कहाँ पे है। तो जैसा हम जानते हैं कि इंडिया, भारत में कौन सी रेखा गुजरी है, वो है कर्क रेखा। तो भारत में यहाँ से कर्क रेखा जो है वो गुजरी है, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत से गुजरी है। अब आप यहाँ पे जरा सोचिए कि भारत में ये जो पोर्शन है, ये वाला, यहाँ पे ये तमिलनाडु है, ठीक है, ये क्या है, यहाँ पे तमिलनाडु है, यहाँ पे केरला है, यहाँ पे कर्नाटका है, यहाँ पे गोवा है, यहाँ महाराष्ट्र है, यहाँ पे आंध्र प्रदेश है। तो ये जो नीचे वाला पोर्शन है वो है तमिलनाडु, ठीक है। और जो कन्याकुमारी है वो कौन से राज्य में है, वो है तमिलनाडु में। तो इसका मतलब कि कन्याकुमारी कहाँ पे है, कन्याकुमारी इस पॉइंट पे है, तो इस पॉइंट पे है कन्याकुमारी। तो ये हमने पूरा इतना देख लिया है। अब जरा आप लोग बताइए कि इसका आंसर इसके हिसाब से क्या हो सकता है। इसमें लिखा हुआ है कि प्रायद्वीपीय भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी कहाँ पे स्थित है, कर्क रेखा के उत्तर में। अब देखिए ये है कर्क रेखा, ठीक है, ये है कर्क रेखा, तो कर्क रेखा के उत्तर में है क्या, नहीं है, ठीक है। दूसरा मकर रेखा के दक्षिण में, मकर रेखा ये वाली रेखा है, मकर रेखा, ये कौन सी रेखा है, यह है मकर रेखा, ये है कर्क रेखा और ये है भूमध्य रेखा, ठीक है।
तो ये भी इसका आंसर नहीं हो सकता। अब यहां पे क्या लिखा हुआ है, भूमध्य रेखा के उत्तर में, यानी ये भूमध्य रेखा है इसके उत्तर में, तो इसके उत्तर कौन सा है, ये भूमध्य रेखा है और इसका उत्तर कौन सा है, इसका उत्तर में ये इंडिया है, तो यहीं पे कन्याकुमारी। तो इसका आंसर सही क्या होगा, कन्याकुमारी कहां पे है, भूमध्य रेखा के उत्तर में है। तो आप लोग इस तरीके से अगर समझेंगे तो आप लोग कई क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। फिलहाल यहां से एक क्वेश्चन और बन सकता है, वो ये बन सकता है कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि भारत का, भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कहां पे है, तो वहां पे ये कन्याकुमारी नहीं होगा क्योंकि ये प्रायद्वीपीय है, ठीक है। यानी ये हमारे, हमारा जो पेनिनसुला है, यहाँ पे तमिलनाडु है, तो वो क्षेत्र जो भारत का प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, अगर उसमें कोई पार्ट है जो सबसे साउथ में है या नॉर्थ में है या वेस्ट में है या फिर ईस्ट में है, तो हम उसको बोलेंगे इंडियन पेनिनसुलर, प्रायद्वीपीय। लेकिन अगर हम जब बात करेंगे इंडियन टेरिटरी की, यानी भारतीय क्षेत्र की, तो इसमें जो अंडमान निकोबार वाले जो आइलैंड हैं और जो लक्षद्वीप है वो सब शामिल हो जाएंगे, ठीक है। तो जब हम बात करेंगे इसकी, तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या हो सकता है कि भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कहाँ पे है और उसका नाम क्या है। बहुत ही फेमस पॉइंट है वो, और उसका नाम क्या है मैं आपको थोड़ी हिंट दे सकता हूं कि वो हमारे इंडियन पेनिनसुला में नहीं है, ठीक है। बाकी आप लोग कमेंट करके आंसर करिए। तो इसका आंसर हम अगली क्लास में बात करेंगे कि इसका आंसर क्या हो सकता है और हम जानेंगे डायग्राम के साथ में, ठीक है। तो आपके सामने जो क्वेश्चन बोर्ड पे लिखा हुआ है वो क्वेश्चन इस प्रकार है, निम्नलिखित समुद्री धाराओं में से कौन सी अटलांटिक महासागर की धारा नहीं है। इसको हम बोलते हैं ओशियन करंट, यानी समुद्री जलधारा, ठीक है। तो ये ओशियन करंट्स होती हैं और इसमें दो टाइप्स की करंट होती हैं, यानी दो प्रकार की जलधारा होती हैं। जैसे एक को हम बोलते हैं कोल्ड ओशियन करंट और दूसरी को हम बोलते हैं वार्म ओशियन करंट, यानी ठंडी समुद्री जलधाराएं और गर्म समुद्री जलधाराएं। तो एक तो यहां से क्वेश्चंस आते हैं तो आपसे वो ऑप्शन में ठंडी या फिर गर्म देकर के पूछ लेंगे, या फिर वो क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि ये समुद्री धारा जो है वो कौन से ओशियन को बिलोंग करती है। तो हमें अमूमन तीन पढ़नी है। कौन कौन सी पढ़नी है? एक हमको पढ़ना है हिंद महासागर की जलधारा, दूसरा हमको पढ़ना है अटलांटिक महासागर की जलधारा और तीसरा हमको पढ़ना है प्रशांत महासागर की जलधारा। तो हमको अगर ये तीन धाराएं अच्छे से हमने पढ़ ली हैं, नाम याद कर लिए हैं, तो हम इजीली ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल इस क्वेश्चन के बाद में आपको मैं तीनों जलधाराओं के बारे में बताऊंगा शॉर्ट में, क्योंकि भूगोल में कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो बहुत ही डिफिकल्ट होते हैं, समझने योग्य होते हैं, तो उनमें से ये टॉपिक है। किस तरीके से करंट सर्कुलेट होते हैं, यानी किस तरीके से जलधाराएं प्रवाहित होती हैं, कौन-कौन से उसके पीछे फोर्स लगते हैं, बल लगते हैं, तो वो सारी बातें हम करेंगे, काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल हो जाएगा। तो इसीलिए जब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, अगले वीडियो में स्पेशली जलधाराओं के बारे में भूगोल जब पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम बात करेंगे पूरी। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है आप लोग कमेंट करिए, बताइए कि आपको क्या लगता है कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है अगुलहास जलधारा। क्यों? क्योंकि ये जो जलधारा है ये बिलोंग करती है हिंद महासागर को, यानी ये बिलोंग करती है इंडियन ओशियन को। तो ये जो है इंडियन ओशियन की एक जलधारा है और बाकी तीनों लैब्राडोर करंट, फ्लोरिडा करंट और कनारी करंट, ये तीनों अटलांटिक महासागर की जलधाराएं हैं। तो आइए हम जानते हैं कि कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट जलधाराएं हैं जो अलग-अलग महासागरों को बिलोंग करती हैं। ओशियन करंट्स, तो कुछ इंपॉर्टेंट ओशियन करंट्स के बारे में हम जानेंगे। यहाँ पे बेसिकली हम सिर्फ नाम याद करने की कोशिश करेंगे कि कौन-कौन से नाम हैं इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल भी घबराएं ना, क्योंकि यहाँ पे नाम इंग्लिश में लिखे हुए हैं, ठीक है। हिंदी के लिए मैं यहाँ पे हूँ तो हिंदी के लिए मैं ये पढ़ूंगा, आप लोग अगर चाहें तो इनको अपनी कॉपी पे नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल भी चिंता की बात नहीं है। ओशियन करंट का मतलब होता है समुद्री जलधाराएं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे इंडियन ओशियन, हिंद महासागर, अटलांटिक ओशियन और उसके बाद पैसिफिक ओशियन यानी प्रशांत महासागर की हम बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं हिंद महासागर में कौन सी महत्वपूर्ण जलधाराएं हैं। तो सबसे पहले है अगुलहास जलधारा, उसके बाद में ल्यूविन जलधारा, उसके बाद मेडागास्कर जलधारा, उसके बाद मोजाम्बिक जलधारा, उसके बाद सोमाली जलधारा। फिर हम बात करते हैं अटलांटिक ओशन की महत्वपूर्ण जलधाराएं। इसमें एंगोला करंट, ब्राजील जलधारा, Florida, Gulf Stream, Lomonosov, Canary, Falkland और गिनिया। उसके बाद पैसिफिक ओशन की बात करते हैं। यहाँ पे Alaska, Aleutian, California, Humboldt, Kuroshio, Oyashio, Tasman. तो ये नाम है, ये नाम क्योंकि हिंदी इंग्लिश दोनों में सेम होते हैं इसीलिए मैंने सिर्फ यहाँ पे इंग्लिश में लिखे हैं। अगर यहाँ पे कोई सेंटेंस होता तो उसकी हिंदी में यहाँ पे लिखा लिखता, यहाँ पे सिर्फ ये नाम है इसीलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ इसको इंग्लिश में लिखे हैं। तो फिलहाल आपको सिर्फ नाम याद करने हैं, ठीक है। तो आप लोग इनके नाम याद करेंगे। तो आपके सामने बोर्ड पर क्वेश्चन लिखा हुआ है, नाथुला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो आपके पास ऑप्शंस हैं अरुणाचल प्रदेश, असम, सिक्किम और मेघालय। और आपको इसका सही आंसर फाइंड करना है। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर आपको क्या लगता है, इसका आंसर क्या सही हो सकता है। फिलहाल अगर हम समझें तो चीन का जो भाग है तिब्बत, ठीक है, और यहाँ पे इंडिया है, भारत है। भारत का एक स्टेट है सिक्किम, ठीक है, भारत का स्टेट है सिक्किम। तो जो नाथुला दर्रा है वो क्या करता है, वो सिक्किम को तिब्बत से कनेक्ट करता है। इसका मतलब भारत और चीन के बीच में वो एक तरीके से कनेक्शन का कार्य करता है। और अब यहाँ पे इसका आंसर क्या पूछा गया है कि किस स्टेट में स्थित है, तो इसका आंसर क्या होगा, सिक्किम होगा, ठीक है। इसी प्रकार कई और सारे इंपॉर्टेंट दर्रे हैं जैसे जिलीपला और सिपकिला। अगर हम जिलीपला की बात करें तो जो जिलीपला दर्रा है वो क्या करता है, वो सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। उसके बाद में जो सिपकिला दर्रा है वो हिमाचल प्रदेश और तिब्बत को जोड़ता है। तो इस प्रकार कई और दर्रे हैं, तो उनकी बात हम करेंगे स्पेशली क्लास में। तो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आपके सामने स्क्रीन पर बोर्ड पर क्वेश्चन लिखा हुआ है, इनमें से भारत के संविधान सभा यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो आपके पास ऑप्शंस लिखे हुए हैं doctor Sachchidanand Sinha, doctor Rajendra Prasad, doctor B R Ambedkar और प्रोफेसर एच सी मुखर्जी। और आपको इसमें सही आंसर फाइंड करना है। तो अगर हम बात करें संविधान सभा की, संविधान सभा की जो पहली बैठक थी वो 9 दिसंबर 1946 को संपन्न हुई थी और जो इसकी दूसरी बैठक थी वो 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। जो सबसे पहली बार जब संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी तो उस समय डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को इंटरिम यानी अस्थाई अंतरिम अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, इनमें से भारत की संविधान सभा का सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो जो सबसे पहले अध्यक्ष थे, अंतरिम अध्यक्ष थे, वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। और उसके बाद में जब 11 दिसंबर 1940 को सेकेंड मीटिंग हुई थी, उसमें स्थायी रूप से राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था संविधान सभा का अध्यक्ष। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन बने, तो इसका आंसर क्या होगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। और अगर आपसे पूछे कि अस्थायी या फिर अंतरिम इंटरिम चेयरमैन कौन बने, तो वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो अब हम बात करते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की। बी आर अंबेडकर जी को फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, यानी भारतीय संविधान के जनक के रूप में इनको जाना जाता है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कमेटी थी जिसको हम बोलते हैं प्रारूप समिति। क्या बोलते हैं?
प्रारूप समिति के ये चेयरमैन थे और प्रारूप समिति का काम था ड्राफ्ट तैयार करना, यानी पूरे संविधान का जो ढांचा है उसको तैयार करना। तो आज के वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चंस को देखा और क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया। उसमें से कुछ क्वेश्चंस थोड़े से आसान थे और कुछ क्वेश्चंस थोड़े से कठिन थे, खासकर भूगोल के क्वेश्चंस थोड़े से कठिन थे। भूगोल में कुछ चीज़ों का कॉन्सेप्ट हमको पढ़ना है ताकि हम आसानी से उनके क्वेश्चंस के आंसर कर पाएँ, और बाकी पॉलिटी में, हिस्ट्री में कुछ क्वेश्चंस ईजी आते हैं। तो आगे आने वाले वीडियोस में हम पूरा हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और साइंस के क्वेश्चंस का पूरा हम एक चैप्टर वाइज पूरा पढ़ाएंगे ताकि आपके सुपर टेट के लिए वो इम्पोर्टेंट रहे। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही था और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और बात करेंगे हम कुछ और क्वेश्चंस की। Thank you very much, thank you.